हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके में। तो दोस्तों, आज हम ज्ञान सेतु के सुबोध कार्य पुस्तिका के अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए गणित भाग पर चर्चा करेंगे। इस पे हम पहले भी कुछ वीडियो बना चुके हैं, तो इस वीडियो को देखने के बाद आप चाहें तो उन वीडियोज़ को भी देख सकते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक बात कि अभी तक यदि आपने चैनल मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसके बगल में आपको एक घंटी दिख रही होगी, आप उस घंटी को भी ज़रूर दबाएं और उस घंटी को दबाने के बाद आपको ऑल दिखेगा, आप उस ऑल को ज़रूर दबाएं ताकि हम जैसे कोई वीडियो बनाएं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप उन वीडियोज़ की मदद से अपनी कार्य पुस्तिका को अच्छे से भरकर अपने विद्यालय से अच्छा नंबर प्राप्त कर सकें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का हमारा सवाल आपके अभ्यास कार्यपत्रक बत्तीस से संबंधित होगा और आज हम इसी को हल करेंगे और यह आपका पेज नंबर अड़तीस है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला सवाल दिया गया, आप उन्हें पढ़ें। दिया गया है कि दी गई सारणी में खाली स्थानों पर आने वाली संख्याएं लिखिए। देखिए आपको यहाँ पे दो सारणी दी गई है, एक है बॉक्स की संख्या, दूसरा है बॉक्स में लड्डुओं की संख्या। तो आपको यहाँ पे तीन खाली जगह दिए गए हैं, बट तो इसमें बताना है कि इसमें क्या भराएगा। तो चलिए इसे भरते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक है तो यहाँ पे आठ हो गया, एक से आपका आठ हो गया, दो से सोलह हो गया, तीन से चौबीस हो गया, चार से बत्तीस हो गया। तो देखिए एक को आठ घर पढ़िएगा तो आठ आएगा, दो को आठ घर पढ़िएगा सोलह आएगा, तीन को आठ घर पढ़िएगा चौबीस आएगा, चार को आठ घर पढ़िएगा तो आपका बत्तीस आएगा। तो देखिए इधर एक दो तीन चार आया तो यहाँ पे क्या होगा, बिल्कुल यहाँ पे पाँच होगा। और पाँच को कितने घर पढ़ने हैं, तो पाँच को हमें आठ घर पढ़ने हैं और पाँच को आठ घर पढ़ेंगे कितना आएगा, आठ पंचे चालीस आएगा, तो आपका चालीस हो जाएगा। तो देखिए आठ घर पढ़ रहे हैं तो पी को आठ घर पढ़ेंगे तो क्या आएगा, आठ पी आएगा। आएगा कि नहीं? बोलिए हाँ सर आठ पी तो आएगा, क्योंकि आठ को पी से क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा, तो ये हमारा आ जाएगा एट पी। तो यहाँ पे आपका आ गया आठ पी। तो चलिए आप देख सकते हैं कि हमारा जो सवाल नंबर एक था वह बन के हो चुका है कंप्लीट। तो चलेंगे अपने अगले सवाल पे और आप साथ में वीडियो को लाइक करते चलिए और इसे अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कीजिए। अगला सवाल दिया गया है, जन्मदिन पर रवि एक बच्चे को दो टॉफी देता है, यदि कक्षा में एक्स बच्चे हों तो रवि कुल कितनी टॉफी देगा। तो देखिए अगर आप किसी एक बच्चे को एक टॉफ़ी दीजिएगा तो दो बच्चे को कितने दीजिएगा, चार टॉफ़ी, तीन बच्चे को छः टॉफ़ी, चार बच्चे को आठ टॉफ़ी, पाँच बच्चे को दस टॉफ़ी। मतलब क्या करते जा रहे हैं, जितना बच्चा है उसको दो से गुना करते जा रहे हैं। तो यहाँ पे मेरे पास दिए गए हैं बच्चे एक्स, एक को टॉफ़ी दो, तो क्या करेंगे, एक्स को दो से गुना कर देंगे। तो क्या लिखेंगे, कुल टॉफी। तो मैं इसे जूम करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि मुझे यहाँ पे उतना जगह नहीं मिल पाएगा। तो आपका हो गया कुल टॉफी। तो कुल टॉफी कितने हो गए? एक बच्चे को आपने दिया दो टॉफी, टोटल है एक्स बच्चे, तो कितने हो गए? दो एक्स। तो आप इन्हें समझ चुके होंगे और आप इन्हें अपने कॉपी में नोट भी कर चुके होंगे। तो चलिए फिर देखते हैं अपना अगला सवाल। हमारा अगला सवाल पूछा गया है कि सीमा अपनी छोटी बहन सरिता से चार वर्ष बड़ी है, यदि सरिता की आयु एम वर्ष है तो सीमा की आयु क्या है? अच्छा एक चीज़ बताइए, आपके भाई की आयु दस वर्ष है, ठीक, और आप उनसे अगर दो वर्ष बड़े हैं तो आपकी आयु कितनी हो जाएगी? बारह। किसे पता किया? दोनों को आपने जोड़ दिया। तो इसी तरह क्या करना है, यहाँ पे इसी तरह हमें दोनों को जोड़ देना है। तो उसकी जो छोटी बहन है सरिता, उसकी आयु है एम साल, सीमा उनसे चार वर्ष बड़ी है, तो सीमा की आयु क्या हो जाएगी? बिल्कुल सही, सीमा की आयु आपकी हो जाएगी एम प्लस चार। तो लिखेंगे सीमा की आयु, तो जो सीमा की आयु है वह आपका हो गया एम प्लस चार, और ब्रैकेट में वर्ष लिखेंगे क्योंकि वर्ष टोटल है। अगर इस तरह वर्ष लिखेंगे तो सिर्फ आ जाएगा चार वर्ष, एम हो जाएगा आपका अलग। तो हो गया सीमा की आयु एम प्लस चार वर्ष। आपका अगला सवाल पूछा गया है, एल भुजा वाले वर्ग का परिमाप कितना होगा? आप लोग जानते हैं वर्ग किसने कहते हैं। तो देखिए वर्ग उस चतुर्भुज को कहते हैं, चतुर्भुज अर्थात जिसके चार भाग भुजा हो। तो देखिए आपके एक दो तीन चार चार, तो आपको टोटल यहाँ पे चार भुजाएं हैं, तो इन्हें क्या कहेंगे? तो इन्हें हम चतुर्भुज कहेंगे। तो चतुर्भुज जिसके आमने सामने की नहीं, जिसके सभी भुजा क्या हो बराबर हो, मतलब कि यहाँ से यहाँ की लंबाई, यहाँ से यहाँ की लंबाई, यहाँ से यहाँ की लंबाई और यहाँ से यहाँ की लंबाई क्या होगी? तो बोलिए कि सर ये सब टोटल बराबर होंगे। तो चलिए आपका ये सब हो गया बराबर। तो क्या है, चतुर्भुज हो, सभी भुजा की लंबाई बराबर हो, सभी कोण हो 90 डिग्री का। अगर यदि आप 90 डिग्री नहीं जानते हैं तो आपके आगे के प्रश्न में इस तरह के चीज़ दिए गए हैं, तो उसके आगे मैं बताऊंगा। अब देखिए परिमाप बोलते हैं, इसके चारों भुजाओं को हमें जोड़ना है। तो चलिए अगर इसका एक भुजा एक्स एल दिया है तो ये वाला भी कितना होगा एल, ये वाला भी एल, ये वाला भी एल, थोड़ा कितना एल होगा तो चार एल। तो आ, इस तरह से वर्ग का जो परिमाप होता है वह कितना हो जाता है, तो वर्ग का परिमाप हो जाता है आपका चार एल। तो लिखेंगे परिमाप, परि मतलब होता है चारों और माप मतलब होता है मापना, तो ये आपका हो जाएगा चार एल, यहाँ पे आपका होगा गुना। तो चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल दिया गया है कि एस लंबाई टी चौड़ाई वाले आयत का परिमाप कितना होगा? देखिए आयत किसे कहते हैं। देखिए वह आकृति जिसमें आमने सामने की भुजा की लंबाई बराबर हो, सब भुजा नहीं, इसके सीधा में ये वाला तो ये वाला बराबर होगा, इसके सीधा में ये वाला ये वाला बराबर होगा, और लेकिन चारों कोण कितना होगा, तो चारों कोण आपका 90 डिग्री होगा। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं आयत। तो देखिए दिया गया एस लंबाई है तो ये वाला लंबाई है तो ये भी आपका एस हो जाएगा, ये आपका टी है तो ये भी आपका टी हो जाएगा। कितना, दो गो एस दो गो टी। तो आपका जो इसका परिमाप होगा वह कितना हो जाएगा, परिमाप आपका हो जाएगा दो गो एस और दो एगो टी। तो दो गो गए तो क्या करना पड़ेगा, ब्रैकेट में रखना पड़ेगा। तो यह आपका हो गया पाँच नंबर का आंसर। तो चलिए अपने छः नंबर सवाल को पढ़ते हैं। सवाल दिया गया है कि के किलोमीटर चलने पर भी भानु का स्कूल दो किलोमीटर और दूर है, तो घर से स्कूल की दूरी कितनी है। तो देखिए मान लीजिए यह है आपका भानु का घर और यह है भानु का स्कूल। तो भानु के घर से भानु का जाता है तो मान लीजिए यहाँ तक ही चला, ये आपका के किलोमीटर हो गया और उसके बाद भी दो किलोमीटर है। तो कैसे निकालें, क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक की दूरी को जोड़ देंगे। बोलेगा हाँ सर, यहाँ से यहाँ तक की दूरी को हम जोड़ देंगे। तो यहाँ से यहाँ के है, इधर टू है, कितना हो गया, के प्लस दो, के जोड़ दो। तो चलिए क्या लिखेंगे, लिखेंगे के जोड़ दो किलोमीटर। तो ये आपका हो जाएगा कुल दूरी बराबर के जोड़ दो किलोमीटर। तो चलिए आपका ये सवाल भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। फिर हम चलेंगे इसके अगले सवाल पे। तो चलिए इसका अगला सवाल देखते हैं क्या है। इसका अगला सवाल दिया गया है कि तो आपको यहाँ पे इसका अगला सवाल दिया गया है कि यदि ए बराबर दो हो तो निम्न को परिवर्तित करके चर में लिखिए। मतलब कि जहाँ पे भी हमको ए दिख रहे हैं वहाँ पे हमें क्या रखने हैं, दो रखने हैं। तो चलिए आसान सा चीज़ है, इसे बना लेते हैं तुरंत। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मुझे इसको थोड़ा जूम करना पड़ेगा। तो देखिए आपको यहाँ पे दो दिख रहे हैं, तो दो के जगह में क्या लिखना है, ए लिखना है, और बाद बाकी आपका जो भी है सब आपको लिख देना। क्या होगा, ए प्लस तीन, यहाँ पे तीन है, माइनस है, दो है, दो के जगह पे आप लिख दीजिए ए। इसी तरह जब आगे चलिएगा तो देखिए यहाँ पे दो है आपके बाहर में, तो यहाँ पे हो जाएंगे आपके दो, सॉरी दो के जगह पे हमें लिखने हैं ए, तो आपके यहाँ पे हो जाएंगे ए। फिर यहाँ दो है तो फिर ये माइनस तीन। आप यहाँ पे भी देखिए बाहर में आपका दो है तो ए, अंदर में भी दो है, ए प्लस तीन। तो यह सवाल आपके यहाँ इस तरह से बन गए, आप इन्हें अच्छे से नोट कर लें। तो चलिए चलते हैं अपने अगले सवाल पे। हमारा अगला सवाल दिया गया है कि सुमन की आयु जेड वर्ष है, तो आज से तीन वर्ष पूर्व सुमन की आयु क्या थी और पाँच वर्ष बाद सुमन की आयु क्या होगी। अच्छा एक चीज़ बताइए, मान लीजिए आज आपकी आयु है चौदह साल, तो तीन साल पहले आप कितना थे, तीन साल कम थे, मतलब कि आप थे ग्यारह साल के। और यदि आज आप चौदह साल के हैं तो पाँच साल बाद आपकी आयु कितना हो जाएगा, पाँच बढ़ जाएगा, मतलब कि आप उन्नीस साल के हो जाएंगे। तो अगर पहले का बताना है तो घटाएंगे, बाद का बताना है तो जोड़ेंगे। पूर्व मतलब होता है पहले, पश्चात मतलब होता है बाद। तो चलिए करते हैं अपने इस सवाल को सॉल्व। लेकिन मुझे क्या करना पड़ेगा, इसे थोड़ा जूम करना पड़ेगा। तो लिखेंगे तीन वर्ष पूर्व आयु, तीन वर्ष पूर्व आपको लिखने हैं यहाँ पे आयु। तो देखिए इसका आयु भी कितना है, जेड साल। तो अभी तो जेड है, तीन वर्ष पूर्व इससे तीन हो जाएंगे कम, तो जेड माइनस तीन हो जाएंगे आपके वर्ष। तो चलिए फिर अगला लिखना है हमें पाँच वर्ष बाद। तो क्या लिखेंगे, पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष, पाँच वर्ष बाद आपको यहाँ पे लिखने हैं आयु। तो देखिए अभी आपका जेड साल है, पाँच वर्ष बाद इसमें पाँच जुड़ जाएगा तो आपके हो गए जेड प्लस पाँच वर्ष। तो यह आपका हो गया इसका जवाब। चलिए मैं इसे छोटा कर देता हूँ, आप इन्हें देख, देख लीजिए, ठीक है। तो आपने इन्हें नोट कर लिया होगा, यदि नोट नहीं किया है तो आप वीडियो को रोक के नोट कर लें, या फिर आप एक बार वीडियो को समझ लें, आप दोबारा देख के देख के भी इसे आप नोट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अगले सवाल पे। हमारा अगला सवाल दिया गया है कि हम्म, सवाल है चाय का मूल्य चीनी के मूल्य से आठ गुने है, से चौदह रुपये अधिक है। यदि चीनी का मूल्य ये हो तो चाय का मूल्य क्या, क्या बोला, चाय का मूल्य जो है चीनी के मूल्य के आठ गुना है और उससे चौदह रुपया अधिक है। मतलब कि अगर इसका मूल्य ए है तो इसका मूल्य हो गया आठ ए और उससे भी चौदह रुपया अधिक। समझ में आ रहा है ना? हाँ। यदि समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, तो मैं इसे और अधिक और अच्छे तरह से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो क्या है, यह चाय का आपका हो गया मूल्य। तो चाय का मूल्य। तो ये आपका हो गया चाय का मूल्य बराबर इतना। तो आप इन्हें नोट कर लीजिए और ये आप नोट नहीं करेंगे तो बाद में भी आप वीडियो को देख के इसे नोट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने अगले सवाल पे। हमारा अगला सवाल जो है वह इस प्रकार है कि चटाई की चौड़ाई लंबाई के आधे से तीन अधिक है। यदि लंबाई एल है तो चौड़ाई के लिए व्यंजक दीजिए। तो बोला है कि जो चटाई की जो चौड़ाई है वह लंबाई के आधे से तीन अधिक है। तो लंबाई तो आपका एल दे दिया है, तो एल का आधा से तीन अधिक, ये आपकी क्या हो गई, चौड़ाई हो गई। तो यही आपका हो गया चौड़ाई। तो क्या है, चौड़ाई जो है लंबाई के आधे से तीन अधिक है। तो लंबाई एल दिया है तो एल का आधा एल बटा दो और तीन अधिक है तो प्लस तीन। तो इस तरह से यहाँ आपका अड़तीस नंबर पेज नंबर समाप्त होता है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना अगला पेज। लेकिन अगला पेज शुरू करने से पहले एक बात कि यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन लिखा हुआ है, S U B S C R I B E लिखा होगा, आप उन्हें ज़रूर दबाएँ और वीडियो को लाइक करके इसे अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें। तो चलिए अपना अगला सवाल देखते हैं। और आज जो हमारा अगला सवाल है अगला पेज का, वो आपका अभ्यास कार्यपत्रक तैंतीस और आपका ये पेज नंबर है उनचालीस। तो अभ्यास कार्यपत्र तैंतीस पेज नंबर उनचालीस को अभी हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए एक एक करके इसके सवाल को जल्दी से सॉल्व करते हैं और आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो को यदि आप लोग स्किप करते हैं तो यह आप लोगों के लिए हानिकारक होगा, आपको अच्छे से सब चीज़ समझ में नहीं आएंगे। तो पहला सवाल दिया गया, निम्न कथनों को बीजीय व्यंजक बनाइए। एम में पाँच जोड़ना, तो एम है पाँच जोड़ दिए, एम प्लस पाँच बन गया। वाई के दो गुने में दो घटाना, तो वाई का दो गुना कर दिए, इसमें दो घटा दिए, हो गया, ये आपका वाई है। ए का तीन गुना, तो ए का तीन गुना तीन से गुना कर दिए, ए का तीन गुना हो गया। ए को तीन से गुना कर दिया, आपका ए का तीन गुना। बी का चौथाई, चौथाई मतलब होता है चार से भगा देना, तो बी बटा चार, ये आपका यहाँ पे आंसर हो गया। यहाँ पे वाई अच्छा से नहीं है, चलिए मैं वाई को अच्छे से लिख देता हूँ। यह आपका है वाई और यह आपका था बी। तो चलिए अपने दो नंबर सवाल को देखते हैं। हमारा दो नंबर जो सवाल है वह है निम्नलिखित बीजीय व्यंजकों के लिए कथन लिखिए। देखिए एक्स प्लस चार है, इसको लिखा गया एक टोकरी में कुछ आम थे, चार और डाल दिए, तो टी माइनस छः है, तो क्या लिखेंगे, तो आपको यहाँ पे लिखने हैं कि एक टोकरी में छः आम थे या एक टोकरी में टी आम थे, उनमें से क्या किए, छः निकाल लिए।
एक टोकरी में कुछ आम थे, उनमें से छह निकाल लिए। कुछ आम थे उनमें से छह निकाल लिए। तो ये आपका इसका आंसर हो गया कि एक टोकरी में क्या थे, तो एक टोकरी में आपके कुछ आम थे, उनमें से छह निकाल लिए, तो टी माइनस छः हो गया। एम बटा तीन, तो क्या कर सकते हैं, कोई चीज़ को तीन भाग में बांट दिए, तो लिखते हैं कलम को तीन भाग में बांट दिए, तो लिखेंगे कुछ कलमें थीं, कुछ कलमें थीं उन्हें या उनको तीन भाग में बांट दिया। तो कुछ कलमें थे उनको तीन भाग में बांट दिया। तो यह आपका इसका आंसर हो जाएगा, कुछ कलमें थी उन्हें तीन भाग में बांट दिया, तो ये आपका हो गया बटा तीन, अर्थात यह आपका हो गया एम बटा तीन। तो आप लोग इन्हें नोट करते चलिए या फिर बाद में भी आप इन्हें नोट कर सकते हैं। तो चलिए मैं पहले वाले सवाल को बाबा दिखा देता हूँ कि ये क्या लिखना है। एक टोकरी में कुछ आम थे, लिख लिए होंगे, उनमें से छह निकाल लिए। दूसरा दिया गया है कुछ कलमें थीं, उनको तीन भाग में बांट दिया। चलिए अगला लिखते हैं पाँच एक्स माइनस दो, तो क्या लिखेंगे, पाँच गुने से दो कम, तो पाँच गुने से दो कम, आपको दिए गए हैं कि पाँच गुने से दो कम हो गए। अगला दिया गया वाई बाय सेवन, तो किसी चीज़ को सात भाग में बांटना, किसी चीज़ को क्या किया सात भाग में बांट दिए, सात बराबर भाग में बांटना, सात बराबर भाग में बांटना। तो यह आपका हो गया कि आपको सात बराबर भाग में क्या करने हैं, तो बांटने हैं। तो यह आपका हो गया सात बराबर भाग में बांटना। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये मेरा सवाल पूरा कंप्लीट हो गया। अब अपने तीन नंबर सवाल को लिखते हैं। देखिए तीन नंबर सवाल आप पूरा पढ़िए। दिया गया है कि निम्नलिखित व्यंजकों में से चर व अचर पद को छांट कर लिखिए।
तो यहाँ पे आपको निम्नलिखित व्यंजकों में से चर और अचर पद को छांट के लिखने दिए। चर उसको कहते हैं जो कि बदला जाता है। देखिए यहाँ पे एम है, एम का मान एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, जो हमको मन करे माइनस में प्लस में जो मन करे हम रख सकते हैं। लेकिन क्या तीन को आप दो रख सकते हैं क्या? नहीं। तो जिसका मान हम बदल सकते हैं उन्हें चर कहते हैं, जिनका मान नहीं बदल सकते उन्हें अचर कहते हैं। तो चलिए एक एक करके लिखते हैं। तो हमारा जो पहला सवाल है एम प्लस तीन, इनमें एम क्या है? तो एम का मान बदल सकते हैं, चार हो गया। तीन का मान नहीं बदल सकते, अचर हो गया। तीन प्लस चार, इसमें देखिए दोनों तो अचर ही है, दोनों में से किसी का मान नहीं बदल सकते, तो तीन और चार आपके अचर हो गए दोनों। अगला है एक्स बटा तीन बराबर दो, तो इसमें एक्स का मान क्या है? चार है, इसमें तीन और दो आपके अचर हैं। तीन बटा चार प्लस एक, तो देखिए तीन बटा चार प्लस एक सब क्या है? सब आपके अचर ही हैं, तो तीन चार और एक सब आपके अचर ही हैं। चार बटा तीन माइनस दो, तो इनमें आपको चार तीन और दो जो दिख रहे हैं वो आपके अचर पद ही हैं। इनमें पाँच गुने दो तीन प्लस चार, मतलब कि यहाँ पे इनमें जो आपको दिख रहे हैं पाँच दो तीन और चार सभी आपके अचर ही हैं, ये आपका चार है। यहाँ पे आपको जो दो देखिए इसमें सिर्फ एक्स दिख रहा है जो कि आपका अचर है, बाद का दो और छः आपके अचर हैं। यहाँ पे एन आपका चार है और पाँच आपका अचर है। तो आपको इसी तरह से लिखने थे, तो आप इन्हें जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लें या फिर आप इन्हें कॉपी में नोट कर लें, या फिर आप एक बार वीडियो को समझने के बाद आप दोबारा भी इसे लिख सकते हैं। तो चलिए अगला लिखते हैं। दिया विषमबाहु त्रिभुज के परिमाप को बीजीय गणित के रूप में लिखिए। देखिए विषमबाहु त्रिभुज किन्हें कहते हैं? तो विषमबाहु त्रिभुज उस त्रिभुज को कहा जाता है, इन्हें हटा देता हूँ, ये विषमबाहु त्रिभुज इससे नहीं बने हैं। तो विषमबाहु त्रिभुज यहाँ पे दिए गए होंगे। तो विषमबाहु त्रिभुज इन त्रिभुज को कहते हैं जिनकी लंबाई, जिनकी तीनों भुजाएं बराबर नहीं होती। तो वह त्रिभुज जिनकी तीनों भुजाएं बराबर नहीं होती उन्हें विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। मतलब कि आपकी इस भुजा की लंबाई यदि ये है, इसकी बी है, इसकी सी है, तो तीनों बराबर नहीं होते, इसका परिमाप क्या हो जाए? A plus B plus C. तो विषमबाहु त्रिभुज का परिमाप होता है A plus B plus C. तो लिखेंगे परिमाप बराबर A plus B plus C.
तो परिमाप बराबर A plus B plus C, ये हो गया आपकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। तो चलिए फिर चलेंगे अपने अगले सवाल पे, और जो कि हमारा आज का और इस पेज का अंतिम सवाल है। तो अंतिम सवाल बताने से पहले एक बार फिर से आप लोगों से आग्रह है कि मेरे चैनल पढ़ाई विद पीके को अभी ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को आप लोग लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि मैं भी इस तरह की और वीडियो बना सकूं और आप लोग के लिए यह मददगार सिद्ध हो। तो चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल दिया गया है, एम दो सात का उपयोग कर चार व्यंजक बनाइए जो योग, आकलन, गुणन, भाज व भाजन की संक्रिया पर आधारित हो। तो एम दो सात का उपयोग करके आपको चार व्यंजक बनाने हैं जो कि आपका आकलन, गुणन, भाजन की संक्रिया पर आधारित हो। तो चलिए आसान सा चीज़ है, तो चार बनाने चलिए पहला नंबर बनाते हैं। तो हम लिख सकते हैं कि एम प्लस दो गुने सात, एक हो गया आपका, एम माइनस दो गुने सात आपका दो हो गया, एम भगा दो गुने सात या फिर एम गुने दो भगा सात। तो आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे मैंने चार बना दिए हैं, आप इन्हें अच्छे से अपने कॉपी में बना लीजिए। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। और आप लोग प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड वंदे मातरम, जय हिंद।